हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को बोटॉक्स की पूरी जानकारी देने की कोशिश करूंगी। सबसे पहले बोटॉक्स क्या है? तो बोटॉक्स एक टॉक्सिन या जहर है जो एक बैक्टीरिया या जीवाणु जिसका नाम क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम है उसके द्वारा बनाया जाता है। ये जहर हमारी नर्व्स के द्वारा मसल्स में जो सिग्नल्स जाते हैं उन्हें रोक देता है। इससे मसल्स पैरालाइज या निर्जीव हो जाते हैं और हमारे मसल्स या मांसपेशियों की सुकड़ने की और फैलने की क्षमता ख़त्म हो जाती है। लेकिन बोटॉक्स का यही गुण कई बीमारियों को ठीक करने में और चेहरे की झुर्रियाँ हटाने के काम में आता है। ब्यूटी इंडस्ट्री में बोटॉक्स के इंजेक्शन्स का बहुत उपयोग होता है, जहां बोटॉक्स के इंजेक्शन आंखों के साइड में जो wrinkles पड़ जाते हैं, जिन्हें हम क्रोज फीट कहते हैं, उन्हें हटाने के लिए, माथे की लकीरों को मिटाने के लिए, फ्राउन लाइंस जो भवों के बीच में गहरी लाइंस बन जाती हैं उन्हें मिटाने के लिए, नाक को पतला करने के लिए और जॉ लाइन या जबड़े को पतला करने और चिन को पतला करने में यूज़ किया जाता है। ये इंजेक्शन जिस भी नस में लगाया जाता है उस नस से कनेक्टेड मसल्स की सिकुड़न ख़त्म हो जाती है और वे शिथिल पड़ जाते हैं। इससे उस मसल के ऊपर की स्किन भी रिलैक्स हो जाती है और wrinkles मिट जाते हैं। बोटॉक्स के इंजेक्शन लगाने के बाद उसका पूरा असर होने में 6 से 14 दिन लगते हैं और इसका असर 3 से 6 महीने तक रहता है। ये एक सुरक्षित प्रोसीजर है। हॉस्पिटल में आउट पेशेंट क्लिनिक और कई ब्यूटी क्लिनिक्स में भी किया जाता है। बोटॉक्स का इंजेक्शन बार-बार लगवाने से कोई नुकसान नहीं है और फेस लिफ्ट सर्जरी के कंपैरिजन में ये एक सस्ता और सेफ प्रोसीजर है। अब किस उम्र के लोग बोटॉक्स का इंजेक्शन लगवा सकते हैं? तो 20 से 40 साल की उम्र में बोटॉक्स का इंजेक्शन लगवाना सबसे अच्छा रिजल्ट देता है। इसका मतलब ये नहीं है कि 40 साल के बाद ये अच्छा रिजल्ट नहीं देता। wrinkles के लिए किसी भी उम्र में आप बोटॉक्स का इंजेक्शन लगवा लो तो फ़ायदा ही होगा, सिर्फ दवाई की मात्रा बढ़ानी पड़ती है। यदि आप बोटॉक्स का इंजेक्शन लगवाना चाहते हैं तो कुछ बातों की सावधानी रखनी चाहिए। इंजेक्शन लगवाने के 2 हफ्ते पहले से एस्प्रिन, डिस्प्रिन की गोली, एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिसिन जैसे कॉम्बीफ्लैम आदि लेना बंद करें और शराब ना पिएं। जहां इंजेक्शन लगवाया गया है उस जगह की मालिश नहीं करना चाहिए। इंजेक्शन लगाने के बाद 4 घंटे तक लेटना भी नहीं चाहिए, क्योंकि लेटने से दवाई फैल सकती है और दूसरे मसल्स को भी अफेक्ट कर सकती है। अब किन लोगों को बोटॉक्स के इंजेक्शन नहीं लगाने चाहिए?
गर्भवती और बच्चों को दूध पिलाने वाली महिलाओं को बोटॉक्स का इंजेक्शन नहीं लगवाना चाहिए। जिन लोगों को कोई न्यूरोलॉजिकल यानी नसों से संबंधित बीमारी हो और जिन लोगों को दूध की एलर्जी हो, उन लोगों को बोटॉक्स का इंजेक्शन बिल्कुल नहीं लगवाना चाहिए। अंत में मैं आपको बोटॉक्स से होने वाले कुछ साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बता देती हूँ। सबसे कॉमन है इंजेक्शन की जगह दर्द और सूजन और उस जगह नील पड़ जाना या खून जम जाना। ये कुछ दिनों के बाद अपने आप ठीक हो जाता है, तो फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हेडेक भी होता है, ये भी एक या दो दिन में अपने आप ठीक हो जाता है। तीसरा है, यदि आँख के आसपास इंजेक्शन लगाया है तो आँख का बंद हो जाना या ड्रॉपिंग ऑफ आईलिड, ये अक्सर दवाई के आसपास के मसल्स में फैलने के कारण हो जाता है। इसलिए इंजेक्शन लगाने के बाद डॉक्टर आपको इंजेक्शन साइट को रब करने या हाथ लगाने से मना करते हैं। फिर भी यदि ड्रूपिंग आईलिड का प्रॉब्लम हो जाए तो उसको ठीक होने में दो से तीन हफ्ते लग सकते हैं, लेकिन वो ठीक हो जाता है। कभी-कभी बोटॉक्स इंजेक्शन लगाने के बाद आंखें सूखने लगती हैं तो कभी ज़्यादा गीली भी रहने लगती हैं। कुछ लोगों को बुखार आ जाता है, शरीर में दर्द होने लगता है और पेट खराब हो जाता है, लेकिन ये सब दो तीन दिन में ठीक हो जाता है। यदि ठीक ना हो तो डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए। इंडिया में बोटॉक्स का एक इंजेक्शन लगवाने की कीमत पाँच से दस हज़ार रुपये तक आती है। दोस्तों, आशा है आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है और इस जानकारी से आपको, यदि आप बोटॉक्स का इंजेक्शन लगवाना चाहते हैं तो ज़रूर फ़ायदा होगा। Thank you.